कल लॉकडाउन का तीसरा चरण खतम हुआ आज से लॉकडाउन का चोथा चरण शुरू हो रहा है पिछले देड़ पौने दो महीने के अंदर पूरा देश एक तरह से बंद था कोरोना की महमारी की वज़े से पूरे विश्व के अंदर इस टाइम संकट चाया हुआ है पिछले देड़ पौने दो महीने में आप लोगों ने खूब तपस्या किया है आप लोगों ने काफी कठिनाई का सामना किया है और आपकी ये तपस्या विफल नहीं होगी मुझे पूरा यकीन है कि कोरोना की महमारी से हम सब लोग मिलके इसका सामना कर रहे हैं और इस पे हम लोग जीत हासिल करेंगे दिल्ली के अंदर अभी तक 10,044 केस टोटल हुए है जैसा मैं अक्सर कहता रहा हूँ कि केस तो जादा है लेकिन लोग बिमार पड़ रहे हैं और ठीक हो के घर जा रहे हैं 44,4485 लोग ठीक हो गए हैं यानि कि 45 प्रतिशत लोग ठीक हो गए 160 लोगों की मौत हो गई कुरोना की वज़े से नहीं होनी चाहिए थी कोशिश कर रहे हैं हम एक एक व्यक्ति की जान बचाने की लेकिन एक औसतन तोर पे देखा जाए दुनिया के point of view से और हमारे देश के अंदर अन्य राज्यों में जो है तो इतने मामलों में जो मौत हुई है वो अन्य राज्यों की और अन्य देशों की अपेक्षा कम है लेकिन हम कोशिश करते हैं एक एक व्यक्ति की जान बचाने की अब करोना अगले एक दो महीने में तो खतम नी होने वाला जब तक इस की वैक्षिन नी आएगी तब तक खतम नी होने वाला तो जैसा मैं कई बार अक्सर कहता रहा हूँ कि करोना के साथ अब अपने को अपनी जिन्दगी चलाने की आदत डालने पड़ेगी करोना भी रहेगा और अपनी जिन्दिगी भी चलेगी लॉकडाउन पर्मनेंटली नहीं रह सकता डेड़ पौने दो महीने जो लॉकडाउन रहा इस समय का हम सब लोगों ने दिल्ली सरकार ने अपनी तयारियां करने के लिए इस समय का इस्तेमाल किया जब करोना आया था भारत में हमारी बिल्कुल तयारियां नहीं थी हमारे बस टेस्टिंग किटनी थे हमारे बस अस्पताल नहीं में इसका इंतजाम नहीं था हमें पता नहीं था करोना में क्या-क्या तयारियां करनी है लेकिन पिछले डेड़ पॉने दो महीने के अंदर अब हमने करोना के लिए अलग से अस्पताल नामांकित कर दिये अलग से बैड लगा दिये वेंटिलेटर का इंतिजाम कर लिया ओक्सीजन का इंतिजाम कर लिया पीपी किट का इंतिजाम कर लिया टेस्टिंग किट का इंतिजाम कर लिया अब हमें अपनी अर्थ विवस्था को धीरे धीरे खोलने की दिशा में बढ़ना है एक दम से भी नहीं खोल सकते अब धीरे धीरे हमें खोलने की दिशा में बढ़ना है कल केंदर सरकार ने इस बारे में कुछ गाइडलाइन्स जारी की है उन गाइडलाइन्स को ध्यान में रखते हुए दिल्ली सरकार ने कई सारी चीजों को खोलने का लॉकडाउन में धील देने का निरने किया है पहली चीज कि लॉकडाउन 31 मई तक जारी रहेगा ऐसा किंदर सरकार का आदेश है लेकिन इस लॉकडाउन में कई सारी धील दी जाएंगी पहले मैं आपको यह बता दू कि क्या-क्या एलाउ नहीं होगा दिल्ली के अंदर मेट्रो नहीं चलेगी सारे स्कूल, कॉलेज, कोचिंग इंस्टिटूट, ट्रेनिंग इंस्टिटूट सब बंद रहेंगे सारे होटल बंद रहेंगे सारे Cinema Hall, Shopping Mall, Gymnasium, Swimming Pool, Entertainment Park, Theater, Bar, Auditoriums, Assembly Halls ये सब बंद रहेंगे Social, Political, Sports, Entertainment, Academic, Cultural, Religious या किसी भी तरह की बड़ी gatherings ये नहीं हो पाएंगे, ये लाउड नहीं होँगे कोई भी धार्मिक स्थान या Religious Place या Places of Worship बंद रहेंगे कोई भी Religious Gathering एलाउड नहीं होगी Barber, Spa और Saloon ये अभी फिलहाल बंद रहेंगे शाम को साथ बजे से सुबह साथ बजे तक घर से निकलना एलाउड नहीं होगा केवल Essential Services के लिए एलाउड होगा 65 साल से उपर की उम्र के लोग, 10 साल से छोटे बच्चे, प्रेगनेंट महिलाएं और जिन लोगों को दूसरी बिमारियां हैं जैसे डाइबिटीज, दिल की बिमारी ऐसे लोग का घर से निकलना वर्जित होगा क्योंकि इन लोगों के लिए करोना जान लेवा थाबित होता है रेस्टरांज को खुलना एलाओ होगा, लेकिन वहां बैठके खाना एलाओ नहीं होगा केवल रेस्टरांज में होम डिलिवरी एलाओ होगी स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स और स्टेडियम ये खोल दिये जाएंगे लेकिन यहां किसी भी मैच के दौरान दर्शक एलाओ नहीं होगे ट्रांस्पोर्टेशन को खुला जा रहा है तो आटो रिक्षा, ए रिक्षा, साइकल रिक्षा इस ये एलाओड होगे लेकिन केवल एक पैसेंजर टैक्सी, कैब्स ये एलाओड होंगे लेकिन केवल दो पैसेंजर ग्रामीन सेवा, फटफट सेवा, इको फ्रेंडली सेवा ये एलाओड होंगे लेकिन केवल दो पैसेंजर मैक्सी कैब में केवल पैसेंजर और आर टीवी में ग्यारा पैसेंजर लेकिन हर सवारी उतरने के बाद ड्राइवर की जिम्मेदारी होगी कि वो सवारी वाले एरिया को डिसिइंफेक्ट करेगा ताकि जो अगली सवारी बैठती है उसको भी खत्रा नहों और ड्राइवर को भी खत्रा नहों कार पूलिंग या कार शेरिंग एलाउड नहीं होगी एग्रिगेटर्स वालों को दिल्ली में बसें चलना चालू हो जाएगा एक बस में 20 से ज़्यादा पैसेंजर्स एलाउड नहीं होगे बस में चड़ने के पहले हर पैसेंजर की स्क्रीनिंग की जाएगी और हर bus stop के उपर ट्रांस्पोर्ट डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी होगी कि social distancing maintain करे बसों के अंदर भी और हर bus stop के उपर भी vehicles और individuals का movement allowed होगा पूरे दिल्ली में four wheelers के अंदर दो passenger से ज़्यादा allowed नहीं होगे और two wheeler के उपर पीछे बैठ के सवारी allowed नहीं होगे पीछे पिलियन rider allowed नहीं होगा सभी सरकारी और सभी private दफतर खुल जाएंगे अपनी पूरी staff के साथ लेकिन कोशिश ज़्यादा से ज़्यादा private office वाले ये करें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग घर में जितने काम कर सकते हैं work from home रहे सभी markets खुल जाएंगे लेकिन जो markets और market complexes हैं वहाँ पर दुकाने और इवन के हिसाब से काम करेंगी आधी दुकाने एक दिन खुलेंगी आधी दुकाने दूसरे दिन खुलेंगी लेकिन जो essential items की दुकाने हैं वो रोज खुलेंगी जितने stand alone shops हैं neighborhood shops हैं residential complexes में shops हैं वो सारी खुलेंगी लेकिन हर shop में social distancing maintain होगी और social distancing maintain करने के जिम्मदारी दुकानदार की होगी अगर किसी दुकान के उपर social distancing maintain नहीं हो रही तो दुकान बंद कर दी जाएगी जितने industry है सारी industry खुली जाएगी लेकिन इनके timings को थोड़ा सा stagger कर दिया गया है भीड को रोपने के लिए construction activities शुरू की जा रही है लेकिन construction activities में केवल दिल्ली में रहने वाले जो workers हैं वही allowed होंगे अभी trans border workers अभी लाना बाहर से workers को अभी लाके वह allowed नहीं होगा शादी के लिए केवल 50 guests allowed होंगे और उसमें social distancing maintain की जाएगी funeral के लिए केवल 20 लोग allowed होंगे और उसमें social distancing maintain की जाएगी containment zones के अंदर किसी भी किसम की कोई activity allowed नहीं होगी essential services को छोड़के interstate पिछले कुछ दिनों में देखा गया कि border के उपर nurses को doctors को रोग दिया गया केंदर सरकार ने भी यादेश दियें कि border के उपर doctors को medical professionals को nurses को paramedical staff को sanitation पे काम करने वालों को ambulance को इनको बिना रोक टोक के allow किया जाएगा और border के उपर interstate moment के लिए goods और cargo के trucks जो हैं चाहे वो खाली truck हों चाहे समान से भरे हुए हों उनको सबको allow किया जाएगा और सबसे ज़रूरी है कि masks पहन के निकलना अनिवार्य है सबको mask पहने रहना ज़रूरी है और social distancing हर जेगे maintain करना ज़रूरी है और बार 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 जितनी बार हो से के आप अपने हाथ अच्छे से sanitizer से साबून से धोते रहिए अपना ख्याल रखिए अपने परिवार का ख्याल रखिए बड़ा कठिन समय है लेकिन मुझे पूरी उमीद है जिस तरह से आपने पिछले दो महीने में तपस्या किये आपकी तपस्या ये बेकार नहीं जाएगी और हम सब लोग मिलके करोना से जीत पाने में कामयाब होंगे नमश्कार